हेलो एवरीवन, मैं हूं Atin Randhhawa और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं मारुति सुजुकी की ignis 2024 में जेटा वेरिएंट में क्या क्या मिलता है वो सब कुछ आपको आज वीडियो में देखने को मिलेगा। और ये सेंसिबल चॉइस क्यों बनती है नेक्स्ट वीडियो में आपको ये भी पता लग जाएगा। तो चलिए आपको मैं बता देता हूँ कि जेटा वेरिएंट में Maruti suzuki ignis में क्या क्या मिलता है। कुछ इस तरीके की फ्रंट लुक है 2024 वाली जो आपको इग्निस मिलेगी। कोई भी मेजर अपडेट वगैरह आई नहीं है अभी तक। आप देख सकते हो कांगड़ा रजिस्टर्ड गाड़ी गाड़ी है, अभी बिल्कुल ब्रांड न्यू है। और आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि इस टाइम पे एट प्रेजेंट अगर आप गाड़ी लेने जाते हो तो क्या क्या चीज़ें मिलेंगी और एंड में आपको इस गाड़ी का मैं प्राइस भी बता दूंगा। तो फ्रंट से ये कुछ लुक है, यहाँ पे आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलते हैं। जो एलईडी है वो सिर्फ टॉप मॉडल में आती है, ये जेटा वेरिएंट है तो एलईडी यहाँ पे नहीं मिलती। और साथ में यहाँ पे ये क्रोम आपको फिनिश मिल जाती है कुछ इस तरह से। और ये सेंटर में भी जो ग्रिल के ऊपर है ये क्रोम की आपको पूरी फिनिश मिलेगी, सुजुकी का लोगो मिलेगा। और नीचे की तरफ यहाँ पे जो इसके फॉग लैंप है ये भी इसमें जेटा वेरिएंट में इनबिल्ट आते हैं, मतलब आपको एक्सेसरी के तौर पे नहीं मिलते और ये साथ में लग के आएंगे। और ये कुछ फ्रंट लुक आप देख लीजिए एक बार गाड़ी की। ये स्किड प्लेट भी आपको ये सिल्वर से कलर की मिलती है यहाँ पे। और ये नंबर प्लेट के लिए जगह है और कुछ ऐसी लुक है। यहाँ पे साइड की तरफ चलने शुरू करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ये इस गाड़ी का साइड लुक जो कि बहुत सुंदर लगता है। कुछ लोगों को इसका लुक अच्छा लगता है, कुछ को नहीं लगता, तो वो बिल्कुल एक सब्जेक्टिव मैटर है। लेकिन मेरे को तो पर्सनली अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पे अगर इसकी अलॉय, इसके टायर्स की बात करें तो यहाँ पे साथ में अलॉयज जो है वो साथ में ही आते हैं जेटा वेरिएंट में, ये आपको अपग्रेड करवाने की जरूरत नहीं पड़ती। और इसके साइज़ की बात करूँ तो यहाँ पे 175 65 R 15 15 inch के आपको ये अलॉय मिलते हैं। तो आप देख लो इस रेट में अगर आपको और कोई भी गाड़ी ढूंढने जाओगे तो आपको इस तरीके के इतने बढ़िया और मतलब ये साइज़ के अलॉय व्हील तो बिल्कुल नहीं ना मिलेंगे, आपको अपग्रेड करवाना पड़ेगा आफ्टर मार्केट। और बात करूं इसकी स्पेस की तो आप ये ग्राउंड क्लियरेंस चेक कर ही सकते हो। बाकी आप ये भी चेक कर सकते हो गाड़ी कहाँ पे है। सिर्फ फॉर्च्यूनर वगैरह ही ऑफ रोडिंग नहीं करती, हिमाचल में या पहाड़ों में मैं स्पेशली बात करूं तो छोटी छोटी गाड़ियों को भी ऑफ रोडिंग करनी पड़ती है। यहाँ पे मेरी फिगो जो है वो भी ऑफ रोडिंग करके यहाँ पे पहुंची, आप देख सकते हो। इसका तो ऐसे लग रहा है जैसे नीचे घास इसको टच भी कर रहा है, लेकिन इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। इसको लेके आते वक्त बहुत ध्यान रखना पड़ता है, इसको लेके आते वक्त बिल्कुल ध्यान नहीं रखना पड़ा। तो ग्राउंड क्लियरेंस इसमें भर भर के दी गई है, मतलब प्रैक्टिकल ग्राउंड क्लियरेंस है बिल्कुल। टेंशन नहीं होती गाड़ी कहीं से भी लेके जा, जाते टाइम की गाड़ी लगेगी या नहीं लगेगी। तो अभी मैं पैसेंजर साइड पे हूँ और आप देख सकते हो पैसेंजर साइड में भी आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है। और जो कीज़ हैं वो मेरी पॉकेट में अभी ये लॉक हो गई है और ये मैंने अनलॉक कर दी है। तो मैं आपको कीज़ भी एक बार दिखाई देता हूँ। कुछ इस तरह की कीज़ आपको इसमें मिलती हैं। मारुति की वो पुरानी वाली कीज़ ही हैं, इसमें कोई भी अपग्रेड वगैरह अभी तक मारुति ने किया नहीं है। और साथ में ये जो ओ आर वी एम है ये भी आप देख सकते हो, कुछ इस तरीके के मिलते हैं। यहाँ पे इंडिकेटर भी ओ आर वी एम के ऊपर ही है, यहाँ पे आपको फेंडर के ऊपर इंडिकेटर देखने को नहीं मिलता। और ये साथ में ये जो एक डिज़ाइन एलिमेंट है ये भी काफ़ी अच्छा लगता है, साइड वाली लुक को काफ़ी अच्छे से मैच करता है।
अब इसके ऊपर ही आपको रेन वाइजर दिख रहे होंगे, ये एक एक्सेसरी का पार्ट है और इसका भी प्राइस हम आपको बाद में बताएंगे। तो कुछ इस तरीके की आपको साइड लुक मिलती है। और पीछे की तरफ आएँ तो आपको साइड पे डोर हैंडल जो है ऊपर नहीं मिलते, साइड पे ही मिलते हैं यहाँ पे नॉर्मली। और गाड़ी अभी लॉक है तो इसको अनलॉक कर लेते हैं। अभी भी ये अनलॉक नहीं हुई है, तो दो बार इसको दबाना पड़ता है अनलॉक करने के लिए। और Interior दिखाने से पहले मैं आपको Exterior ही पूरा चेकआउट करवा देता हूँ। ऊपर की तरफ देखोगे तो यहाँ पे रूफ रेल्स भी आपको मिल जाते हैं और ये वर्किंग रूफ रेल्स हैं। आप इसको ये देखिए, आप मैं गाड़ी को हिला रहा हूँ और ये बिल्कुल इसमें फ्लेक्स वगैरह नहीं है और ये मेटल के हैं, आपको आवाज़ भी सुनाई दे रही होगी। और ऊपर की तरफ आपको शार्क फिन एंटीना नहीं मिलता, लेकिन ये छोटा वाला एंटीना मिलता है कुछ इस तरीके का, काफ़ी बढ़िया लगता है। और पीछे की अगर हम लुक की बात करें तो यहाँ से जो है कुछ लोगों को ये गाड़ी नहीं पसंद आती, लेकिन मेरे को पर्सनली ये पीछे से बहुत बहुत अच्छी लगती है। और मतलब इसमें एंडलेस आप क्या कहते हैं मॉडिफिकेशन करवा सकते हो, बहुत ज़्यादा इसमें स्कोप है मॉडिफिकेशन का, आप अपने तरीके से गाड़ी को बना सकते हो। और पीछे कुछ लुक ऐसी मिलती है और यहाँ पे आपको ये रियर वाइपर भी मिल जाता है और डिफोगर भी मिल जाते हैं। और यहाँ पे हाई स्टॉप लैंप भी है और यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें स्पॉइलर भी मिल जाता है गाड़ी में और कुछ ऐसी लुक मिलती है इसमें स्पॉइलर के साथ। और ये कंपनी फिटेड ही आता है इस वेरिएंट में। और ये टेल लैंप वगैरह आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे कोई भी आपको वेरिएंट की बैजिंग नहीं मिलती है और इग्निस की यहाँ पे आपको बैजिंग मिल जाएगी। और ये आप क्रोम देख रहे होगे, ये क्रोम जो एक्सेसरी का पार्ट है ये भी साथ में नहीं आता। और नीचे जो कैमरा दिया गया है ये भी एक्सेसरी का पार्ट है, ये भी साथ में नहीं आता। और पीछे का बूट अगर आपको ऑपरेट करना, खोलना, तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ ये आपको बटन दिया गया और साथ में लॉक अनलॉक करने के लिए भी आपको ये बटन दिया गया जिससे आप इसको लॉक कर सकते हैं या अनलॉक कर सकते हैं। तो कुछ इस बटन को दबा के यहाँ पे ये बूट आपका ओपन हो जाता है। और बूट स्पेस भी अच्छी खासी दी गई है। और साथ में आपको ये रबर मैट सा दिख रहा होगा, ये भी एक्सेसरी का पार्ट है। तो अभी जो जो फुट मैट है वो आए नहीं है, वो एक्सेसरी अभी थोड़ी ख़त्म हो रखी थी, बाकी सारी एक्सेसरीज गाड़ी में लग रखी है। और ये भी, ये तो गाड़ी में मिलते ही हैं साथ में आपको। तो ये आप देख सकते हो स्पेस अच्छी खासी यहाँ पे इस गाड़ी में भी। और साथ में यहाँ पे आपको लैंप भी मिल जाता है और साथ में ये छोटा सा बटन है जिससे आप इसको ऑपरेट कर सकते हो। और साइड पे एक चीज़ रह गई, ये जो क्रोम आप देख रहे हो यहाँ पे क्रोम जो लगाई गई है ये भी एक एक्सेसरी का पार्ट है। अब चलते हैं पिछली सीट पे और देखते हैं इसमें क्या कुछ है। तो अभी इसके रैपर्स वगैरह उतारे नहीं गए हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पावर विंडो का स्विच मिल जाता है पीछे वाली साइड भी ज़ेटा वेरिएंट में। और स्पेस वगैरह काफ़ी अच्छी खासी है, मतलब बॉक्सी शेप होने के कारण इसमें लंबे बंदे भी अगर आराम से बैठ सकते हैं, उनको भी कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वगैरह होने नहीं वाली। और ये जो सीट कवर्स हैं ये भी एक्सेसरी का पार्ट थे, ये ज़ेटा वेरिएंट में साथ में नहीं आते, लेकिन Maruti suzuki की अपनी जेन्युइन एक्सेसरी है, कंपनी से लगी है, तो ये आफ्टर मार्केट नहीं है। और साथ में ये आप डोर, डोर हैंडल पे देख सकते हो, यहाँ पे क्रोम फिनिश आती है ज़ेटा वेरिएंट में। और पीछे की तरफ यहाँ पे स्पीकर भी आते हैं। अभी बात कर लें आगे की सीट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लव बॉक्स वगैरह काफ़ी डिसेंट साइज़ का मिल जाता है। यहाँ पे अलग से एक ट्रे भी है जहाँ पे आप अलग से अपना सामान वगैरह या आप इस तरीके से अपना बुकलेट वगैरह या और भी कोई चीज़ ऊपर भी रख सकते हो। और नीचे की तरफ भी स्पेस है, तो नीचे वाला स्पेस थोड़ा कम है, लेकिन ऊपर की तरफ ये ठीक ठाक स्पेस है जहाँ पे आप अपना टैबलेट वगैरह या और कोई सामान रख रख सकते हो। और साथ में ये थोड़े से ग्रूव दिया है, लेकिन ये मेरे को लगता है कि इस पर कुछ भी आप रख नहीं पाओगे क्योंकि ये कर्व सा है यहाँ पे और काफ़ी छोटा है। अगर ये थोड़ा सा डीप होता तो यहाँ मोबाइल वगैरह आप, आपका आ सकता था, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं मिलता। और सेंटर की स्पेस की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कप होल्डर वगैरह मिल जाते हैं। अब ड्राइवर साइड की बात करें तो ये लुक है कुछ ड्राइवर साइड डोर की अंदर से, और यहाँ पे आपको ड्यूल टोन मिल जाती है, ये वाइट से कलर की और ये आपको ब्लैक कलर की, और सारे आपको विंडो के कंट्रोल्स वगैरह मिल जाते हैं। साथ में ओ आर वी एम के कंट्रोल भी मिल जाते हैं, जिसको एक बार आपको गाड़ी स्टार्ट करके, जिसको आप रिट्रैक्ट भी कर सकते हो, बंद हो सकते हैं और चालू हो सक, खुल सकते हैं बिल्कुल यहाँ पे बटन के दबाने से ही। बाकी एडजस्टमेंट वगैरह तो मिल ही जाती है। और साथ में यहाँ पे आ, एक लीटर का आवाज़ कहाँ से हो गई, साथ में आपको एक लीटर का यहाँ पे वाटर बॉटल होल्डर भी मिल जाता है। और साथ में यहाँ पे न्यूज़पेपर वगैरह या अपनी मैगजीन वगैरह और कुछ भी रख सकते हो। दरवाज़ा बंद करने के लिए जैसे ये इग्निस का एक काफ़ी अच्छा देखने को लगता है वही दिया गया। और साथ में ये सिल्वर कलर का आता है, वाइट कलर की गाड़ी में ये सिल्वर कलर का है। और यहाँ पे अंदर की जो फिनिश है वो भी आप देख सकते हो सिल्वर कलर की है। लेकिन अगर कोई और कलर लेते हो, आप रेड लेते हो या कोई और ब्लू कलर लेते हो, तो उसमें वहाँ पे आपको सेम कलर के ये डोर हैंडल वगैरह मिल जाएंगे। और ये अंदर की कुछ लुक, गाड़ी थोड़ी सी गंदी है लेकिन प्लीज़ उसे इग्नोर करना। तो अभी अंदर बैठ जाते हैं। अंदर बैठने के बाद पहले आपको नीचे का दिखा दूं तो यहाँ पे आपको डेड पेडल भी मिल जाता है, जहाँ पे आप अपना ये लेफ्ट साइड का जो फुट है आप अपना रेस्ट कर सकते हो। थोड़ा डीप है लेकिन आप इजीली फिर भी इसको यहाँ रेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे मतलब आपको अलग से दिया गया है। और ये इसकी स्टीयरिंग व्हील की कुछ लुक आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको ये स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल वगैरह मिली है। आवाज़ ज़्यादा कम करने के लिए, म्यूट करने के लिए, इन्फॉर्मेशन के लिए, इसको थोड़ा और ऑपरेट करने के लिए कॉल्स के यहाँ पे बटन मिलते हैं आपको। तो ये आप देख सकते हो मैंने जैसे ये कॉल पे बटन पे दबाया। और साथ में यहाँ पे वॉइस असिस्टेंट भी मिल जाता है आपको। ये आप इसको दबाओगे तो यहाँ पे ये लिखा आ गया please pair your phone with infotainment system. तो अभी फ़ोन वगैरह जो है इसके साथ पेयर नहीं है तो इसलिए वो चालू नहीं हो रहा। बाकी इसमें एयर बैग्स दो आते हैं, S R S air bags यहाँ पे आपको दिख रहा होगा और साथ में यहाँ पे भी आपको दिख जाएगा। और ये कुछ इस तरीके की यहाँ पे आपको इसकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की लुक मिलती है। काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, ब्लू सा कलर का और रेड और ब्लू का एक मिक्सचर सा है, तो काफ़ी अच्छा ऐसे पॉप अप करता है, काफ़ी अच्छा देखने में। और इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे आपको साइड पे बटन दिए गए हैं। जैसे मारुति में वो बेकार से डायल्स दिए जाते थे पुराने, अब फाइनली चेंज कर दिए हैं। एटलीस्ट इग्निस में आपको ये अच्छा मिल जाता है कि यहाँ से आप बटन दबा के ट्रिप इंफॉर्मेशन वगैरह इसको ऑपरेट कर सकते हो। इसको जो आपकी ये स्क्रीन यहाँ पे दी गई है इसके सारा सारा कुछ, तो कुछ इस तरीके की लुक है। और साइड के जो एसी वेंट्स हैं वो गोल हैं, और यहाँ पे जो सेंटर वाले एसी वेंट मिलते हैं ये थोड़े स्क्वेरिश रेक्टेंगुलर शेप में है।
और ये आपकी टच स्क्रीन है, जेटा वेरिएंट में टच स्क्रीन जो है इनबिल्ट आती है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि आपको टच स्क्रीन भी मिल जाती है, लेकिन कैमरा नहीं मिलता, कैमरा आफ्टर मार्केट लगवाना पड़ता है। और ये टच स्क्रीन वही मारुति की जो एक फेमस टच स्क्रीन है वही है। तो टच रिस्पॉन्स सही है, बहुत ज़्यादा आप तेज़ भी नहीं कह सकते, लेकिन लैगिंग भी नहीं है कि लैग करता हो। एक बार आपने क्लिक कर दिया तो उसके बाद वो फंक्शन होगा ही होगा, ऐसा नहीं होगा कि स्क्रीन हैंग कर जाएगी। अभी तक एटलीस्ट ऐसा कुछ नहीं हुआ है। यहाँ पे नीचे आपको हैजार्ड लैंप के लिए बटन मिल जाता है। फिजिकल बटन्स काफ़ी अच्छे लगते हैं, जो आजकल टच स्क्रीन वगैरह आती जा रही हैं वो उससे उसके मुकाबले ये मेरे को ज़्यादा अच्छे लगते हैं। यहाँ पे जैसे वॉल्यूम वगैरह कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन है, लेकिन चलो ड्राइवर के पास एटलीस्ट यहाँ पे ऑप्शन है, तो उस चीज़ का यहाँ से कंट्रोल करने पे तो उस चीज़ का दुख नहीं होता इतना ज़्यादा। और ये नीचे का जो एसी वेंट है ये आपको मैनुअल मिलेगा, सिर्फ टॉप मॉडल में आपको मिलता है। यहाँ पे जो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है, लगभग इस चीज़ को छोड़ के आपको इस गाड़ी में सब कुछ टॉप मॉडल वाला मिल जाता है। और नीचे की तरफ आप देख सकते हो यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है और यहाँ पे यूएसबी और ऑक्स के लिए जगह मिल जाती है। और साथ में ये कवर दिया गया है तो काफ़ी अच्छा लगता है। नीचे यहाँ पे आप अपना मोबाइल वगैरह रख सकते हो या अपना वॉलेट वगैरह रख सकते हैं। यहाँ पे दो कप होल्डर दिए गए हैं। और गियर बॉक्स ये मारुति का काफ़ी अच्छा लगता है मेरे को चलाने में। और क्लच वगैरह की बात करूँ तो काफ़ी लाइट है, लेकिन वो आपको जब गाड़ी चला के बताऊंगा जिन नेक्स्ट वीडियो में तब आपको पता लग जाएगा। यहाँ पे भी थोड़ी सी स्पेस दी गई है जहाँ पे आप अपना सामान वगैरह रख सकते हो, लेकिन अगर इस हैंड ब्रेक को नीचे किया हुआ है तो ये आपको यहाँ पे एक्सेस करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे ऐसे ही सामान रखो जो ज़्यादा एक्सेस ना करना हो, जैसे वॉलेट वगैरह एक बार रख दिया उसके बाद एक ही बार हैंड ब्रेक लगाने के बाद जो उठा सकते हैं, तो उस चीज़ के लिए सही है। और पीछे की तरफ भी यहाँ पे बॉटल होल्डर मिल जाता है। और ऊपर की तरफ बात करूँ तो यहाँ पे ये आपको टिकट होल्डर मिल जाता है इस साइड पे सनवाइज़र पे, और दूसरी साइड सनवाइज़र पे आपको एक मेकअप के लिए शीशा मिल जाता है अपनी वाइफ वगैरह के लिए या लेडीज़ के लिए। और साथ में ये यहाँ पे I R V M जो है ये मैनुअली ऑपरेट करने वाला है, तो ऑटो डिमिंग नहीं आता। और साथ में लाइट्स आती हैं यहाँ पे जो कि येलो कलर की हैं, और पीछे की तरफ कोई ऊपर लाइट नहीं है। और ये कुछ अंदर का लुक है। तो कैसी लगी आपको ये गाड़ी, और इसकी और भी वीडियोस आने वाली हैं, कैसी चलती है, और सबसे मेन वीडियो इसकी आने वाली है क्यों 2024 में भी एक सेंसिबल चॉइस बन सकती है आप सभी लोगों के लिए, वो वीडियो जरूर चेक करना। बाकी और कोई क्वेश्चंस होंगे तो कमेंट करके आप पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।